Hello and welcome back to Kiran commerce zone. So दोस्तों, आज के सेशन में हम क्वेश्चन नंबर 201 से शुरू करेंगे और कोशिश करेंगे पंद्रह क्वेश्चन तक इसको कंप्लीट करने की। इससे पहले एक वीडियो मैंने अपलोड की थी चैनल पे, क्योंकि साउंड इशू की वजह से वो मुझे फिर से डिलीट करनी पड़ी, तो आज फिर से मैं मोबाइल पे बना रहा हूँ। ये जो MCQs हम डिस्कस कर रहे हैं दोस्तों, इसमें लगभग हम चार साढ़े चार सौ MCQs discuss discuss कर चुके हैं, मेरे ख्याल से पाँच सौ कर चुके हैं और कोई चार सौ के करीब MCQs अभी बचे हुए हैं, रहते हैं अभी। ये जो पीडीएफ हम डिस्कस कर रहे हैं दोस्तों, ये पीडीएफ आपको मिलेगी KIRAN COMMERCE ZONE की ऐप पर। उसी ऐप पर आपको टेन टेस्ट Accountancy के मिलेंगे mock test, जिसमें 500 क्वेश्चंस हैं विद एनालिसिस वीडियोस, और एक फुल लेंथ टेस्ट सीरीज भी आपको उसी ऐप के अंदर मिल जाएगी। ऐप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा दोस्तों। तो चलिए आज का सेशन शुरू करते हैं। Question number 201, X Y Z are partners in a firm. At the time of division of profit for the for the year there was a dispute between the partners. तीन पार्टनर हैं, प्रॉफिट की डिस्ट्रीब्यूशन होना था लेकिन तीनों में डिस्प्यूट हो गया। Profit before interest on partners capital was six thousand. Capital पे इंटरेस्ट देने से पहले हमारे पास छः हज़ार का प्रॉफिट था and X wanted interest on capital of twenty percent, और एक्स चाहता है कि उसको बीस परसेंट इंटरेस्ट मिले as per agreement, as his capital contribution was one lakh as compare to that of Y and Z which was seventy five thousand fifty thousand. तो एक्स चाहता है कि उसको बीस परसेंट इंटरेस्ट मिले क्योंकि उसकी कैपिटल कंट्रीब्यूशन बाकियों के मुकाबले मतलब मतलब वाई और जेड के मुकाबले ज़्यादा है। तो हमें बताना है कि सिचुएशन में हम क्या करेंगे। देखिए दोस्तों, मैंने आपको पहले बताया था कि जब पार्टनरशिप होती है तो उसमें एक पार्टनरशिप डीड बनती है। पार्टनरशिप डीड क्या है कि एग्रीमेंट होता है, वो रिटर्न में भी हो सकता है, वो ओरल भी हो सकता है। तो रिटर्न एग्रीमेंट है तो उसमें जो लिखा हुआ उसके अकॉर्डिंग चलना है, ओरल है तब भी उसमें पार्टनरशिप एक्ट 1932 के रूल्स एप्लीकेबल हो जाते हैं। तो यहाँ पर किसी पार्टनर के चाहने ना चाहने से कुछ नहीं होगा, हमें चलना है या तो एग्रीमेंट के ऊपर या फिर अगर ओरल है तो जो पार्टनरशिप डीड के रूल्स कहते हैं हमें उसके अकॉर्डिंग चलना है। तो रूल्स ये कहते हैं कि अगर पार्टनरशिप डीड में इंटरेस्ट ऑन कैपिटल का प्रोविज़न नहीं है तो हमें पार्टनर्स को इंटरेस्ट नहीं देना, चाहे किसी पार्टनर ने कितनी ही कैपिटल क्यों ना लगा रखी हो, और जो प्रॉफिट होगा वो भी हमें इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करना होगा। तो यहाँ पर हमारे पास छः हज़ार का प्रॉफिट है, कैपिटल पे इंटरेस्ट नहीं देना क्योंकि ऐसा पार्टनरशिप डीड में कोई प्रोविज़न यहाँ पे दिया नहीं गया, तो इस प्रॉफिट को ही हमें डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ेगा। ऑप्शन देख लेते हैं पहले क्या है। Profit of six thousand will be distributed equally, कि छः हज़ार का प्रॉफिट हम बराबर बांटेंगे। B X will get the interest of twenty thousand and the loss of fourteen thousand will be share equally, कि एक्स को बीस हज़ार रुपया इंटरेस्ट मिलेगा और जो लॉस होगा चौदह हज़ार का प्रॉफिट पार्टनर्स इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। C all the partner will get interest on capital and loss of rupees thirty nine thousand will be share equally, कि सब पार्टनर्स को कैपिटल पे इंटरेस्ट मिलेगा और लॉस को थर्टी नाइन थाउजेंड जो लॉस आएगा उसको इक्वली बांटेंगे और नन ऑफ द अबव। देखिए सिंपल सी बात मैंने अभी बता दी कि किसी पार्टनर को कैपिटल पे इंटरेस्ट नहीं मिलेगा अगर पार्टनरशिप डीड में ऐसा कोई प्रोविजन नहीं है, मतलब तो इसका मतलब ये हुआ कि ये छः हज़ार का प्रॉफिट हम पूरा बांटेंगे और प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो ना हो तो हम इसको इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, इसलिए ए इसका आंसर रहेगा।
चलिए जी next question 202, X Y Z are partner in a firm at the time of division of profit for the year there was dispute between the partner. लो जी, यहाँ फिर से झगड़ा हो गया पार्टनर्स में। क्या झगड़ा है पहले पढ़ लेते हैं। Profit before interest on partners capital was 6000, capital interest देने से पहले प्रॉफिट 6000 का था। And Z demanded minimum profit of rupees 5000 as his financial position was not good. However there was no written agreement on this profit. भाई सीधी सी बात है, अगर रिटन एग्रीमेंट नहीं है तो पार्टनर की डिमांड करने से कुछ नहीं होगा। जो भी होगा अकॉर्डिंग टू पार्टनरशिप एक्ट 1932 के जो रूल्स एप्लीकेबल हो जाएँगे, क्योंकि रिटन एग्रीमेंट नहीं है तो रूल्स एप्लीकेबल हो जाएँगे, उसके हिसाब से होगा। तो यहाँ पर जेड को 5000 का इंटरेस्ट नहीं दिया जाएगा। पहले ऑप्शन पढ़ लेते हैं, फिर आते हैं, आ, इसका आंसर पे। ऑप्शन ए जो है, other partner will pay Z the minimum profit and will suffer loss equally, कि अदर पार्टनर जो है जेड को मिनिमम प्रॉफिट देंगे और लॉस को बराबर बांटेंगे। Option B, other partner will pay Z the minimum profit and will suffer loss in capital ratio, कि बाकी पार्टनर जेड को मिनिमम प्रॉफिट देंगे लेकिन लॉस को कैपिटल रेशियो में बांटेंगे। Option C, X and Y will take rupees five hundred each and Z will take the rupees five thousand. भाई एक्स और वाई को पाँच पाँच सौ रुपये मिलेगा और बाकी का पाँच हज़ार जेड को मिलेगा। और option D, rupees two thousand to each of the partner, कि 2000 सब पार्टनर्स को मिलेगा। तो क्योंकि ये 6000 का प्रॉफिट है और पार्टनरशिप डीड में ऐसा कोई एग्रीमेंट नहीं है कि किसी को मिनिमम प्रॉफिट दिया जाए, इसलिए 6000 का 6000 पार्टनर्स में बराबर बटेगा, क्योंकि प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो भी नहीं दी गई, उस केस में ये प्रॉफिट बराबर ही बटता है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट पे मूव करते हैं। Next is following are the difference between 203 question, following are the difference between capital account and current account except, एक को छोड़कर बाकी करंट अकाउंट और कैपिटल अकाउंट के डिफरेंसेस हैं, हमें बताना कौन सा नहीं है। Option A, capital account is prepared under fixed capital method whereas current account is prepared under fluctuating capital method. देखिए मैंने आपको दो, अ, मेथड बताए थे, एक था फिक्स, अ, अ, कैपिटल अकाउंट और दूसरा था फ्लक्चुएटिंग। तो अगर हम फिक्स की बात करें, अगर हम कैपिटल को फिक्स रखते हैं, फिक्स कैपिटल के अंदर हमें दो तरह के अकाउंट बनाने पड़ते हैं। एक होता है पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, ठीक है, और दूसरा होता है पार्टनर्स करंट अकाउंट। पार्टनर्स जो कैपिटल अकाउंट होता है इसमें हम एडिशनल कैपिटल दिखाते हैं या फिर ड्राइंग्स दिखाते हैं, ड्राइंग्स दिखाते हैं आउट ऑफ कैपिटल और ओपनिंग कैपिटल वगैरह। और पार्टनर्स करंट अकाउंट में पार्टनर्स की salary, commission, bonus, share of profit, ठीक है, share of profit, interest on capital, ये सब दिखाते हैं। क्लियर है? क्रेडिट साइड में ये सारे क्रेडिट साइड में दिखाते हैं और डेबिट साइड में ड्राइंग्स या इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स दिखाते हैं। तो फिक्स कैपिटल में दो अकाउंट बनाने पड़ते हैं, लेकिन फ्लक्चुएटिंग कैपिटल के केस में हमें एक ही अकाउंट बनाना पड़ता है, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, और उस केस में हम इन दोनों को मर्ज कर देते हैं, इन दोनों को इकट्ठा एक ही अकाउंट में दिखा देते हैं, ठीक है। प्लस का साइन मैंने डाला कि दोनों को मर्ज करके दिखा देते हैं। तो पहली जो अगर आप रीड करोगे इसमें लिखा है capital account is prepare under fix capital method whereas current account is prepare under fluctuating capital method. कि जो करंट अकाउंट है वो कब बनता है, जब फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड से हम बनाते हैं। बिल्कुल गलत, फ्लक्चुएटिंग कैपिटल में हम एक ही अकाउंट बनाते हैं, क्योंकि करंट अकाउंट कब बनता है, जब कैपिटल क्या हो, फिक्स्ड हो। इसलिए पहली ऑप्शन है जो इसका डिफरेंस नहीं है। So A is the right answer, ठीक है, ये इसका सही आंसर है जो कैपिटल अकाउंट और करंट अकाउंट का डिफरेंस में नहीं आता। बी भी पढ़ लेते हैं, in capital account only capital introduce and withdrawn is recorded, बिल्कुल सही। And all the transaction between the firm and partners recorded in the current account, बिल्कुल सही। जब कैपिटल फिक्स्ड होती है तो कैपिटल अकाउंट में हम कैपिटल इंट्रोड्यूस्ड और विड्रॉन अभी मैंने बताया वो दिखाते हैं, और बाकी जितनी भी ट्रांजेक्शन फर्म और पार्टनर्स के बीच हैं वो सारी की सारी हम करंट अकाउंट में दिखाते हैं। C interest is sometime paid on capital account balance but no such interest is payable on current account balance, कि जो इंटरेस्ट दिया जाता है वो कैपिटल बैलेंस पे दिया जाता है, ठीक है। समटाइम इसलिए लिखा गया क्योंकि अगर पार्टनरशिप डीड में प्रोविजन है देने का तो दिया जाता है, अदरवाइज नहीं दिया जाता। तो इंटरेस्ट जो दिया जाता है हमेशा कैपिटल अकाउंट बैलेंस पे दिया जाएगा, लेकिन करंट अकाउंट बैलेंस पे कोई भी इंटरेस्ट नहीं होता, बिल्कुल सही है। डी बी एंड सी तो ये दोनों सही हैं, तो सही है। इसका जो आंसर है कि जो डिफरेंस कैपिटल और करंट अकाउंट का डिफरेंस नहीं है वो पार्ट ए है। हालांकि जो इसकी आंसर की है उसमें आंसर शायद डी दिया है, तो उसको आप सही कर लेना, इसका आंसर रहेगा ए। चलिए दोस्तों नेक्स्ट पे मूव करते हैं। Following are the difference between partnership and joint venture. इस क्वेश्चन को दोस्तों मैं स्किप करूंगा क्योंकि जॉइंट वेंचर आपके सिलेबस में नहीं है, आपने इसके बारे में कुछ पढ़ा नहीं है, तो इस तरह का क्वेश्चन आपको पूछेंगे भी नहीं, तो इसलिए मैं इसको स्किप कर रहा हूँ। चलिए दोस्तों नेक्स्ट पे 205, the profit of last 5 year are rupees eighty five thousand, ninety thousand, seventy thousand, one lakh and eighty thousand. तो 5 साल का प्रॉफिट दिया हुआ हमें। Find out the value of goodwill if it is calculated on average profit of last 5 year on the basis 3 years purchase. तो हमें गुडविल निकालनी है, एवरेज प्रॉफिट हमें लेना है लास्ट 5 ईयर का, ठीक है, और नंबर ऑफ ईयर परचेज आपके पास 3 है। देखिए दोस्तों ये वैल्यूएशन ऑफ गुडविल का क्वेश्चन है पार्टनरशिप का, और ये उन्हीं को समझ आएगा जिन्होंने टॉपिक पढ़ा हुआ है, सिर्फ एमसीक्यू से शायद समझ ना आए। तो जिन्होंने टॉपिक पढ़ा है उनको समझ आ जाएगा, और जिन्होंने टॉपिक नहीं पढ़ा उनको मे बी ये समझ ना आए। तो चलिए इसका मैं आंसर दे देता हूँ पहले। तो हमें एवरेज प्रॉफिट लेना है 5 साल का, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले 5 साल का प्रॉफिट टोटल करेंगे, 85,000 plus 90,000 plus 70,000 plus 1 lakh plus 80,000, और डिवाइड कर देंगे, 5 साल का प्रॉफिट है तो 5 के साथ डिवाइड कर देंगे, तो ये आएगा आपका 4,25,000।
टोटल प्रॉफिट और पाँच के साथ डिवाइड कर लेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा एट्टी फाइव थाउजेंड। मैं यहाँ लिख रहा हूँ, ये हमारा डिवाइड करने के बाद एट्टी फाइव थाउजेंड आंसर आया है, ठीक है, ये इसका आंसर। अब हमें गुडविल निकालनी है, फार्मूला आपको पता है, जो भी एवरेज प्रॉफिट आएगा एट्टी फाइव थाउजेंड उसको मल्टीप्लाई करना होगा नंबर ऑफ ईयर परचेज के साथ। तो नंबर ऑफ ईयर परचेज यहाँ पे दिए तीन, तो एट्टी फाइव थाउजेंड को हम अगर तीन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें आंसर मिलेगा two lakh fifty five thousand और ये आंसर बी है हमारा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट पे क्वेश्चन नंबर टू ज़ीरो सिक्स, इसको भी कर लेते हैं। आ, ये सेम क्वेश्चन है, आ, मैं चाहूँगा कि ये क्वेश्चन आप खुद सॉल्व करो, ठीक टू ज़ीरो फाइव की तरह ये क्वेश्चन है, तो ये आपका होमवर्क हो गया, ये आपने खुद करना, कमेंट बॉक्स में मुझे इसका आंसर बता देना, मैं भी इसका आंसर कमेंट बॉक्स में बता दूंगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट पे मूव करते हैं। Question number two zero seven, the capital of A and B sharing profit and losses equally are ninety thousand and thirty thousand. A और बी बराबर के पार्टनर हैं, ए की कैपिटल नाइन्टी थाउजेंड, बी की कैपिटल थर्टी थाउजेंड है। The value of the goodwill of the firm at rupees forty eighty four thousand which was not recorded in the book. If goodwill is to be raised now, what by what amount of each partner capital account will be debited. अगर हमें गुडविल रेज करनी है तो जो पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट है हमें कितने अमाउंट से डेबिट करने होंगे। देखिए दोस्तों, ये गुडविल का रेजिंग वाला जो कंसेप्ट है ये अब नहीं है, ये मुझे लगता है ऐसे कोई आठ दस साल पहले होता था, गुडविल को हम रेज करते थे फिर पार्टनर्स में बांट देते थे शेयरिंग रेशियो के हिसाब से, अब वो नहीं है, तो इसलिए इसका आंसर रहेगा नन ऑफ द अबव, क्योंकि गुडविल को अब रेज नहीं किया जाता। चलिए जी next is find the goodwill of the firm, question number two zero eight है, find the goodwill of the firm using capitalisation method from the following information. Total capital employed in the firm, हमें टोटल कैपिटल दे रखी है आठ लाख की, रेट ऑफ रिटर्न पंद्रह परसेंट है और प्रॉफिट हमें दिया है एवरेज प्रॉफिट बारह लाख का। देखिए अगेन वैल्यूएशन ऑफ गुडविल जिन्होंने पढ़ा उन्हीं को समझ आ जाएगा। हमारे पास कैपिटल दी है एट लाख की, एट लाख, आठ लाख की और रीजनेबल रेट ऑफ रिटर्न है पंद्रह परसेंट। तो नॉर्मल प्रॉफिट हम कैसे निकालते हैं, आप सबको पता होगा। नॉर्मल प्रॉफिट निकालने का एनपी मतलब नॉर्मल प्रॉफिट निकालने का फॉर्मूला है कैपिटल एम्प्लॉयड मतलब आठ लाख की capital employed into rate of return, rate of return है पंद्रह परसेंट, तो आठ लाख का पंद्रह परसेंट करेंगे तो वो आ जाएगा एक लाख बीस हज़ार। ये हमारा आ गया नॉर्मल प्रॉफिट। अब सुपर प्रॉफिट निकालना है हमें गुडविल निकालने के लिए। सुपर प्रॉफिट का फॉर्मूला होता है average profit minus normal profit. तो एवरेज प्रॉफिट हमें क्वेश्चन में दे रखा है बारह लाख का, ये हमारा एवरेज प्रॉफिट है, माइनस नॉर्मल प्रॉफिट हमने निकाला एक लाख बीस हज़ार, तो आंसर हमें मिला दस लाख अस्सी हज़ार। ठीक है, अब हमें गुडविल निकालनी है तो हमारा फॉर्मूला जो रहता है गुडविल का वो होता है सुपर प्रॉफिट जो आया आपका दस लाख अस्सी हज़ार, और कैपिटलाइजेशन मेथड जो होता है इसमें हम सुपर प्रॉफिट को मल्टीप्लाई कर देते हैं जो हमारी रेट ऑफ रिटर्न है उसके रेसिप्रोकल के साथ। अब रेट ऑफ रिटर्न पंद्रह परसेंट है, इसका रेसिप्रोकल करेंगे तो हंड्रेड बाय फिफ्टीन आ जाएगा। तो इसको अगर हम करके देखेंगे तो हमें आंसर मिलेगा सेवेंटी टू लाख, जो कि हमारा आंसर सी है। तो C is the right answer. चलिए दोस्तों नेक्स्ट पे मूव करते हैं, question number two zero nine.
A B C are equal partner, A B C equal partner है। D is admitted to the firm for one fourth share. D का शेयर कितना है, नया पार्टनर का शेयर है one fourth. D bring twenty thousand as capital, बीस हज़ार उसने capital lie, and five thousand being half of the premium for goodwill. अब डी ने बीस हज़ार रुपया कैपिटल लाई, लेकिन जो प्रीमियम गुडविल जो लेके आया वो पाँच हज़ार लेके आया, जो कि हाफ था। हाफ मतलब जितनी एक्चुअल में उसको लानी थी उसका आधा। The value of goodwill of firm, firm की गुडविल दिखानी है। देखिए दोस्तों सिंपल सी बात है, पार्टनर को जितना शेयर दिया जाएगा उसको उतनी ही गुडविल लानी होगी। मसलन अगर पार्टनर को हम अपनी फर्म में हाफ शेयर देते हैं तो फर्म की जो गुडविल है उसका हाफ लाना पड़ेगा। अगर हम उसको वन थर्ड शेयर देते हैं तो फर्म की जो गुडविल है उसका वन थर्ड लाना पड़ेगा। तो मान लो कि फर्म की गुडविल एक लाख है और पार्टनर का शेयर है वन फोर्थ, तो हम कहेंगे भाई फर्म की गुडविल एक लाख है, वन फोर्थ अगर उसको शेयर दिया जा रहा है तो उसको पच्चीस हज़ार रुपया देना पड़ेगा। ठीक है, ये पार्टनर को गुडविल लानी पड़ेगी। लेकिन अगर मुझे फर्म की गुडविल निकालनी है, यानी ये वैल्यू निकालनी है, तो मैं क्या करूँगा, जितनी गुडविल वो लेके आया उसको मल्टीप्लाई कर दूंगा जो उसका शेयर था उसके रेसिप्रोकल के साथ, तो ये मेरी क्या निकल जाएगी, फर्म की गुडविल। यहाँ पर भी यही पूछा है, लेकिन थोड़ी सी यहाँ पे हमें पहला थोड़ा एक एडजस्टमेंट करनी पड़ेगी कि उसने गुडविल पाँच हज़ार लाई जो इसका हाफ शेयर था। ये कितना शेयर था, हाफ। अगर इसका फुल शेयर होता तो कितना होता, दस हज़ार, मतलब उसको लानी थी दस हज़ार लेकिन आधी लेके आया पाँच हज़ार, तो दस हज़ार उसका शेयर है। अब हमें फर्म की गुडविल बतानी है, तो जैसे मैंने कहा कि अगर फर्म की गुडविल बतानी है तो जितना पार्टनर गुडविल लेके आया उसको मल्टीप्लाई कर लो उसका जो शेयर है जित वन फोर्थ उसके रेसिप्रोकल के साथ। तो वन फोर्थ का होगा फोर बाई वन, वन लिखने की ज़रूरत नहीं है, दस इंटू चार करेंगे तो चालीस हज़ार हमारा आंसर हो जाएगा। तो ये हमारी क्या आ जाएगी, फर्म की गुडविल। तो जब भी आपको फर्म की गुडविल निकालनी है, नया पार्टनर जितनी गुडविल लेके आ रहा है उसको मल्टीप्लाई कर लो उसका जो शेयर है उसके रेसिप्रोकल के साथ। चलिए दोस्तों नेक्स्ट पे मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर 210 यानी 210। दोस्तों ये क्वेश्चन जो है ये मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में करवाऊंगा, थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन है, एक फ्रेश माइंड से करेंगे तो आपको अच्छे से समझ आएगा। लेकिन फिर भी अगर किसी को ये, इसका आंसर पता है या निकाल सकता है तो ट्राई ज़रूर कर ले, अदरवाइज़ नेक्स्ट वीडियो में पहला क्वेश्चन मैं यही लूँगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट पे मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर 211, दो सौ ग्यारह question. A and B are partner with capital rupees ten thousand and twenty thousand respectively and sharing profit equally. A और बी पार्टनर हैं, ए की कैपिटल दस हज़ार है, बी की बीस हज़ार है और प्रॉफिट को बराबर बांट रही है। They admitted C as their third partner with one four profit of the firm on the payment of twelve thousand, the amount of hidden goodwill. अब सी नया पार्टनर है, उसने बारह हज़ार पेमेंट की, हमें बताना है इसमें से हिडन गुडविल कितनी है। दोस्तों आपको पता है कि जो नया पार्टनर आता है वो कैपिटल और गुडविल दो चीज़ें लेके आता है। एक तो उसने कैपिटल लगानी है, दूसरा एक्स्ट्रा अमाउंट पे करना है, जिसको हम गुडविल कहते हैं। लेकिन कई बार वो कैपिटल और गुडविल इकट्ठा लाता है, जैसे इस केस में इसने कहा कि उसने पेमेंट की बारह हज़ार, अब हमें ये नहीं पता कि इसमें से इसकी कैपिटल कितनी है और गुडविल कितनी है, तो वही हिडन गुडविल हमें उसी को निकालना है। तो देखो हिडन गुडविल कैसे निकालना है, सबसे पहले क्या करो, सब पार्टनर्स की कैपिटल को कंबाइन कर लो, combined capital of A B and C, तीनों की कैपिटल कंबाइन करो, दस हज़ार प्लस बीस हज़ार और सी लाया बारह हज़ार, तो कंबाइंड कैपिटल हो गई बतालीस हज़ार। अच्छा, एक चीज़ मैंने आपको बताई कि अगर फर्म की गुडविल निकालनी है तो कैसे निकालनी है, जो नया पार्टनर शेयर लेके आया उसको मल्टीप्लाई कर लो उसके रेसी, उसका जो शेयर बनता है, जितना शेयर दिया जा रहा है उसके रेसिप्रोकल के साथ, सेम कैपिटल के साथ भी करना है। अगर हमें फर्म की कैपिटल निकालनी है तो जितना पार्टनर कैपिटल लेके आया उसको मल्टीप्लाई कर लो उसके शेयर के रेसिप्रोकल के साथ। फॉर एग्जांपल यहाँ पर उसको थर्ड शेयर दिया जा रहा है, तो यहाँ पर मुझे अगर total capital of total capital of firm निकालनी है तो मैं क्या करूँगा, जितना शेयर सी लेके आया बारह हज़ार, इसको मल्टीप्लाई कर लूँगा जो उसका शेयर है उसके रेसिप्रोकल के साथ, और उसका शेयर कितना था वन थर्ड, तो उसको थ्री के साथ मल्टीप्लाई कर लूँगा, सॉरी वन थर्ड नहीं है, उसका शेयर वन फोर्थ है, ठीक है, सी तो थर्ड पार्टनर है, वन फोर्थ शेयर है, तो उसके शेयर के रेसिप्रोकल के साथ वन फोर्थ का उल्टा फोर बाय वन, तो फोर्टी एट थाउजेंड, ठीक है, यानी फर्म की कैपिटल फोर्टी एट थाउजेंड दिखा रहा है। लेकिन जब हमने तीनों की कैपिटल कंबाइन की, फर्म मतलब A B C, A B C की जब हम तीनों की कैपिटल कंबाइन कर रहे हैं वो फोर्टी टू थाउजेंड आ रहा है और यहाँ पे शेयर आ रहा है फोर्टी एट थाउजेंड, तो ये जो इसने बारह हज़ार लाया इसका मतलब इसमें कैपिटल नहीं थी, इसमें कुछ अमाउंट गुडविल भी था। तो हम गुडविल कैसे निकालेंगे, हिडन गुडविल, एच जी लिख रहा हूँ हिडन गुडविल शॉर्ट में, जितनी कैपिटल आई टोटल कैपिटल फर्म की बनी, total capital of firm forty eight thousand minus कर लो, सॉरी फोर्टी एट थाउजेंड माइनस कर लो, कंबाइंड कैपिटल कितनी आई थी फोर्टी टू थाउजेंड, तो हिडन गुडविल कितनी है छः हज़ार की, यानी ए बी सी की तीनों की टोटल गुडविल छः हज़ार है यहाँ फर्म की, तो A is the right answer. चलिए दोस्तों नेक्स्ट पे मूव करते हैं। X Y X Y share profit and losses in ratio of two to two, two to one, they take Z as partner and the new profit share ratio become three to two to one. Z नया पार्टनर है और न्यू रेशियो बन गई three to two to one. Z bring forty five hundred as premium for goodwill, the full value of goodwill. ऐसा क्वेश्चन मैं पहले भी करवा चुका हूँ। हमें फुल गुडविल निकालनी है फर्म की, तो क्या करेंगे, Z का जो शेयर है फोर्टी फाइव हंड्रेड इसको मल्टीप्लाई कर लेंगे जितना शेयर उसका है उस, उसके रेसिप्रोकल के साथ, वन बाई सिक्स उल्टा कर लो सिक्स, तो ज़ीरो ज़ीरो तीस चौबीस पच्चीस छब्बीस सत्ताईस, तो ये बनती है सत्ताईस हज़ार। ऐसा क्वेश्चन हमने पहले भी किया है, तो इसको इस तरह से आपको सॉल्व कर लेना है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट पे, under average profit base, under average profit basis goodwill is calculated by, हम गुडविल को कैसे कैलकुलेट करते हैं, तो मैंने आपको बताया था, हमने जितने भी क्वेश्चंस प्रैक्टिकल पार्ट किए हैं वैल्यूएशन ऑफ गुडविल जब टॉपिक किया था, अगर एवरेज प्रॉफिट बेसिस पे गुडविल निकालनी है तो गुडविल निकालने का फॉर्मूला होता है एवरेज प्रॉफिट जो आपने निकाला multiply by number of year of purchase.
तो देख लेते हैं यहाँ पर option, number of year purchase multiply with average profit, तो पहला ही सही है, तो A is the right answer. चलिए दोस्तों नेक्स्ट पे, under super profit basis goodwill is calculated by, super profit basis पे हम गुडविल को कैसे कैलकुलेट करेंगे? तो हम करते हैं गुडविल कैलकुलेट करने के लिए super profit into number of year purchase, average profit में average profit into number of year purchase, super में super profit into number of year purchase. तो देखते हैं यहाँ पे number of year purchase multiply with average profit, नहीं ये गलत है, number of year purchase multiply with super profit, so B is the right answer. Question number 215, annuity basis पे गुडविल निकालनी है जो कि आपके सिलेबस में नहीं है, इसलिए इसको स्किप कर रहा हूँ। चलिए दोस्तों आज हम इतने ही क्वेश्चन रखेंगे, नेक्स्ट सेशन में हम आगे के क्वेश्चंस करेंगे और, अम, लगभग कोई 400 क्वेश्चन बचा हुआ है तो वो हम कवर कर लेंगे, आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, अभी पेपर में टाइम है तो आप करते रहो साथ साथ क्वेश्चंस आगे, <coughs> फिर आप मेरे क्वेश्चन के साथ उसको, अ, मैच कर सकते हो मेरे आंसर्स के साथ। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में क्वेश्चन नंबर 216 से हम शुरू करेंगे और एक क्वेश्चन जो बचा है 210 उसको भी हम सबसे पहले वो करेंगे, उसके बाद 216 क्वेश्चन से शुरू करेंगे। थैंक यू दोस्तों, थैंक यू वेरी मच।